पिछली वीडियो में हमने परमाणु की संरचना का विकास, डाल्टन की ठोस गेंद परमाणु प्रतिकृति से लेकर थॉम्सन की प्लम पुडिंग परमाणु प्रतिकृति से देखा। थॉम्सन की इस प्रतिकृति को किसने सुधारा और क्यों? थॉम्सन के प्लम पुडिंग प्रतिकृति के आधार पर और आंतरिक संरचना की जांच करने के लिए रदरफोर्ड ने एक प्रयोग किया, जो रदरफोर्ड की सोने की पन्नी विकिरण प्रयोग के नाम से प्रसिद्ध है। रदरफोर्ड ने सोने की अत्यधिक पतली पन्नी 100 नैनोमीटर लेकर उस पर रेडियोधर्मी तत्व से उत्सर्जित होने वाले धन आवेशित कणों, अल्फा कणों की बौछार की। अल्फा कण धन आवेशित होते हैं। हम उन्हें हीलियम नाभिक के नाम से भी जानते हैं। जिंक सल्फाइड ZnS का चमकीला पटल सोने की पन्नी के पास स्थापित किया गया ताकि अल्फा कणों के मार्ग का निरीक्षण किया जा सके। अल्फा कण आंखों से दिखते नहीं हैं, किंतु जब भी अल्फा कण चमकीले पटल से टकराते हैं, हमें प्रकाश का फ्लैश दिखाई देता है। क्या आप रदरफोर्ड ने क्या देखा था, इसका अनुमान लगा सकते हैं? थॉम्सन के प्लम पुडिंग प्रतिकृति के अनुसार परमाणु में धन आवेशित द्रव्यमान का वितरण सर्वत्र एक समान होगा, तो धन आवेशित कणों का पन्नी से परावर्तन होगा। ऐसी रदरफोर्ड की अपेक्षा थी, किंतु रदरफोर्ड के सोने की पन्नी विकिरण प्रयोग के निरीक्षण और निष्कर्ष क्या थे? अनपेक्षित रूप से अधिकांश अल्फा कण पन्नी के आर पार सीधे चले गए। इससे यह पता चला कि परमाणु में बड़े पैमाने पर रिक्त जगह है। कुछ कण मूल मार्ग से न्यून कोण पर विचलित हुए। इससे यह सिद्ध होता है कि धन आवेशित कण कम बार केंद्रीय हिस्सा के पास गए, जिसे बाद में रदरफोर्ड ने नाभिक नाम दिया। जैसे कि अल्फा कण आकर्षित न होते हुए विचलित हुए, इससे यह सिद्ध होता है कि केंद्र में स्थित नाभि धन आवेशित है। बहुत कम अल्फा कणों का अधिक कोण से विचलन हुआ और आश्चर्य की बात यह रही कि अर्थात बीस हजार में से एक अल्फा कण मूल मार्ग के विपरीत दिशा में 180 डिग्री में उछला। ये प्रयोग ये दर्शाता है ये नाभि बहुत छोटी जगह में स्थित है, जैसा कि धन आवेशित प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन से 1800 गुना भारी है, इसलिए नाभि बहुत सघन बनता। इस प्रयोग और अध्ययन के साथ रदरफोर्ड ने परमाणु की नाभिकीय प्रतिकृति को प्रस्तुत किया। एक, परमाणु के केंद्र स्थान पर धन आवेशित नाभि होती है। दो, परमाणु का करीब करीब संपूर्ण द्रव्यमान नाभि में समाविष्ट होता है। तीन, नाभि के चारों ओर इलेक्ट्रॉन नामक ऋण आवेशित कण परिभ्रमण करते हैं।
चार, सभी इलेक्ट्रॉनों का एकत्रित ऋण आवेश नाभिक पर स्थित धन आवेश के बराबर होने के कारण विजातीय आवेशों का संतुलन होकर परमाणु विद्युत दृष्टि से उदासीन होता है। पाँच, परिभ्रमण करने वाले इलेक्ट्रॉन और परमाणु नाभि के बीच रिक्त जगह होती है। ये हमारे सौर मंडल की तरह था, जिसमें सूर्य नाभि की तरह है। इस रदरफोर्ड की प्रतिकृति को भ्रमणकारी प्रतिकृति भी कहते हैं। रदरफोर्ड के प्रतिकृति में एक त्रुटि थी। इलेक्ट्रॉन नाभि के बाहर कक्षाओं में भ्रमण करता है। वृत्ताकार कक्षा में परिभ्रमण करने वाले विद्युत आवेशित वस्तु की ऊर्जा कम होती जाती है, ऐसा भौतिक शास्त्र का प्रस्तावित नियम है। इस नियम के अनुसार रदरफोर्ड ने प्रस्तुत किए प्रतिकृति का परमाणु अस्थायी होता है, किंतु वास्तव में रेडियोधर्मी परमाणुओं के अलावा सारे परमाणु स्थिर होते हैं। इस त्रुटि का हल नील्स बोर ने निकाला, जो हम अगली वीडियो में देखेंगे। सारांश, सभी इलेक्ट्रॉनों का एकत्रित ऋण आवेश ये नाभि पर स्थिर धन आवेश के बराबर होने के कारण विजातीय आवेशों का संतुलन होकर परमाणु विद्युत दृष्टि से तटस्थ होता है। रदरफोर्ड ने परमाणु की नाभिकीय प्रतिकृति को प्रस्तुत किया। इस रदरफोर्ड की प्रतिकृति को भ्रमणकारी प्रतिकृति भी कहते हैं। रदरफोर्ड के सोने के पन्नी विकिरण प्रयोग में कौन से निरीक्षण के कारण नाभि का संशोधन हुआ और क्यों?